नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज मैं आप सबके सामने एक ऐसा महाशक्तिशाली वशीकरण का मंत्र लाई हूं जिसके विधि के उपयोग से आप किसी भी समस्या का समाधान कर सकते हैं, या यूं कहें आप जिसे बहुत चाहते हैं, आप जिसके लिए कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन वह व्यक्ति आपको इतना सा भी ध्यान नहीं देता, आपको इग्नोर करता है, आपसे दूर जाता है। दोस्तों यकीन मानिए, इस विधि के बाद आपको वो दिलो जान से चाहने लगेगा, पागलों की तरह आपको प्यार करेगा। आइए मैं आपको उस वशीकरण विधि की तरफ लेके चलती हूँ। इस वशीकरण विधि की तरफ ले जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी अगली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। और अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो उसे लाइक करें और अपने दोस्तों से शेयर करें। तो दोस्तों आइए मैं आपको उस वशीकरण विधि की तरफ लेकर चलती हूँ। आपको कुछ सामग्री की आवश्यकता पड़ेगी। चलिए आपको बताती हूँ इसमें सामग्रियां क्या क्या लगेंगी। सबसे पहले आपको फोटो लेनी है, एक अपनी, एक उस व्यक्ति की जिसे आप पाना चाहते हैं या जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं। फिर आपको लेनी है चावल की 120 दाने इस तरह। उसके बाद 3 नींबू चाहिए आपको, 3 नारियल लेनी है और 3 पीपल के पत्ते। दोस्तों उसके बाद आपको 100 मीटर का सफेद कपड़ा लेना है। तो दोस्तों सबसे पहले अपने और अपने उस व्यक्ति जिसे आप पाना चाहते हैं या जिसके लिए आप इस वशीकरण विधि को कर रहे हैं, जिसे वश में करना चाहते हैं, उसके फोटो पर उसके नाम और उम्र लिखने हैं। दोस्तों ध्यान रहे, नाम लिखते समय आपको उस मंत्र का अपने मन में 11 बार जाप करना है और उस व्यक्ति को अपने ध्यान में अवश्य रखें। आपको अपना और अपने उस पार्टनर का जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं नाम और उम्र लिखना है इस तरह। उसके बाद आपको इस कपड़े को इस तरह से फैला देना है, पत्तों को इस तरह से इस पर रख दीजिए। उसके बाद बीच के पत्ते पर आप चावल के 40 दाने गिनकर रखना है। दोस्तों ये देखिए, ये हो गए 40 दाने, आपको बीच वाले पत्ते पर रखना है। उसके बाद आपको इस तरह से नारियल को रखना है और अपने उस पार्टनर का फोटो साइड में इस तरह से रख दे। अब आप इस नींबू को 2 टुकड़ों में काट ले।
इस तरह से दो टुकड़ों में काट लेना है। अब आपको एक टुकड़ा इस नारियल के ऊपर, दूसरा टुकड़ा इस नारियल के ऊपर और तीसरा टुकड़ा इस नारियल के ऊपर ऐसे रख देना है। और नींबू का एक टुकड़ा अपने फोटो के पहले हिस्से पर रखना है और दूसरा नींबू आपको अपने पार्टनर के फोटो के तीसरे हिस्से में रखने हैं, इस तरह से दोस्तों। तो आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको चावल के दानों को अपने हाथ में इस तरह से लेना है और उसके बाद आपको इस महाशक्तिशाली वशीकरण मंत्र को पढ़ना है। और ध्यान रहे दोस्तों, मंत्र को पढ़ते समय आपको अपने उस पार्टनर, मतलब जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं, उसका ध्यान अपने मन में जरूर रखें और इस तरह से चावल के दानों को गिराते हुए मंत्र को पढ़ें। ध्यान रहे दोस्तों, इस मंत्र को आपको 251 बार पढ़ना है। आपको बीच का नारियल लेना है, आपको इस तरह से लेकर इसे दो हिस्सों में फोड़ना है, इस तरह। अब आप इसे इस तरह से रख दीजिए। नारियल के एक हिस्से से आपको दो टुकड़ा निकालकर एक टुकड़ा खुद खाना है और दूसरा टुकड़ा आपके उस पार्टनर को खिलाना है जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं। और ये बचा हुआ आखिरी नींबू उसके घर में फेंकना है। दोस्तों ध्यान रहे, नींबू फेंकते समय आपको कोई देख ना पाए। अब आपको बीच के इस पीपल के पत्ते को सफेद गाय को खिलानी है। दोस्तों बाकी के इस सामग्रियों को आपको कपड़े में इस तरह से लपेट लेना है और इसे ले जाकर किसी नदी या तालाब में विसर्जित करना है। ध्यान रहे दोस्तों, यह विसर्जन आपको रात में करनी है ताकि आपको कोई देख ना पाए, वो भी 12 बजे के बाद। दोस्तों यकीन मानिए, वो आपके प्यार में पागल हो जाएगी, आपको ढूंढते हुए आपके पास आएगी, क्योंकि यह महाशक्तिशाली वशीकरण मंत्र है ही इतना अचूक। हमारे गुरुजी द्वारा बहुत ही सिद्ध किया हुआ मंत्र है ये। तो दोस्तों अगर आपको इस विधि को करने में कोई समस्या या कोई परेशानी हो रही हो तो आप हमारे इस नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, या हमारे गुरुजी का नंबर है। हमारे गुरुजी आपकी हर समस्या का समाधान करेंगे। अगर आपको कोई और समस्या या कोई दिक्कत है तो आप हमारे गुरुजी से सलाह ले सकते हैं। हमारे गुरुजी आपकी हर समस्या का समाधान करेंगे। दोस्तों अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और दोस्तों से शेयर जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।